नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारिवार VBR स्टडी में कुछ किये बिना यूँ ही जय जय कार नहीं होती और कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती जी हाँ इन्ही लाइनों के साथ एक बार फिर से हम उपस्तित हैं क्लास टेंथ की NCRT मेंच लेकर के एकसरसाइज चल रहा 3.5 आज ये पार्ट नमबर 10 है लिनियरी क्वेशन का ध्यान से देखना साथ ही हूँ ये क्लास हिंदी और इंगलिस दोनों मेडियम में होगी तो अगर आपको इंगलिस देखके थोड़ी घबराहट हो रही है तो बिल्कुल परिसान मत होना चलिए फाइस्ट कुश्चन हो चुका है सिकेंट कुश्चन का फाइस्ट वाइट हम देखेंगे उसके बाद जो उसमें बचा है उसको आप कर ले ना घर से ठीक नहीं आएगा तो बताना फार वीच वैलूज आफ ए एंड बी बिल्द फालूइंग पेयर आफ लीनियर इक्वेशन have an infinite number of solution देखो पहले मतलब समझे ना घबराना मत इंगलिज देख के कहने का ये मतलब है कि दिये गए इन जो समीकरण है इनके लिए ए और बी का कौन सा मान कौन सा मान मिन्स विच वैलू आफ ए और बी का कौन सा मान आगे क्या कह रहा है लिनियर इक्वेशन have an infinite number of solution मतलब कौन से मान के लिए इन लिनियर इक्वेशन के आनंत क्या होंगे हल होंगे मतलब ए और बी का कौन सा मान रख दिया जा इस समीकरण में कि इन दोनों समीकरणों के आनंत solution हो जाए infinite solution हो जाए यही करना है जैसे कि अभी इसके पहले जो student देखे थे उनको कुछ समझ में आ रहा होगा हमने आपको यह बताया था कि जब a1, b1, sorry a1 upon b1 equal b2 upon c2 ऐसे कुछ पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था ना a1, b1, c2, b2 यानि कि जब आपस में बराबर होते हैं तिनों तब अनंत solution होते हैं इसको नोट कर लो जल्दी से तो मैं आगे बताता हूँ देखे इसके लिए क्या होता है अनंत solution के लिए सब बराबर होने चाहिए साथियों ठीक है a1, a2, b1, b2 और c1, c2 बराबर होने चाहिए तब ही अनंत solution होते हैं तो हम बराबर करके आपको दिखा देते हैं ये देखो इधर देखना पहले ये एक equation है पहला है ये दूसरा है याद रखना जैसे उधर compare करते थे वो ऐसे करोगे तो यहाँ पर निकालोगे साथियों यहाँ से a1 तो a1 बराबर 2 है b1 निकालो इसमें से इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा इसमें चलोगे तो क्या होगा आगे गवर फर्माना थोड़ा याक्स है और यानि कि ये a2 की जगा पर क्या है a-b और ये b2 की जगा पर क्या है a plus v ओके ठीक और c2 की जगा पर क्या है यह पूरा जितना परपंच है ना इधर साइड, यह सब C2 की जगा पर है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानि कि यह माइनस में 3A धन B माइनस का 2, क्या लिखा मैंने, 3A प्लस B माइनस का 2 यह है C2 का मान, यानि यह सब आगे न, ओके बहुत अच्छे, अब हम क् करेंगे, जो पीछे करते आए, वही सब करेंगे, A1, B1, A2, B2, C1, C2 निकालेंगे, देखना, चलिए, A1 अपान A2, इक्वल B1 अपान B2, इक्वल क्या है, C1 अपान C2 यह होने चाहिए, लेकिन इसको हम बाद में लिखेंगे, पहले मान तो रख लेते हैं नहीं, तो हमें तभी मालूम भी नहीं है, पता भी तो नहीं न, क्या आया, चलो, A1 का मान, A1 का मान, A-B, और A2, यानि, A2 कहा है भाई, ओ, A1, 2 है, A2, A-B है, यही सब तो ध्यान रखना है, ठीक न, यही सब ध्यान रखना है, A1, 2 है, A2, A-B है, यह हो गया, A1 अपान A2, अब B1 अपान B2 निकालो, तो B1 तीन है, चलिए, B1 क्या है, तीन है, अपान B2 यानि की, B2 की बैलू, A प्लस B, तो A प्लस B, C1 अपान C2, C1 का मान, देखो, यहां से माइनस 7 है, और C2 का मान, यह पूरा जंजाल है, तो माइनस 7, और यह पूरा जंजाल में क्या है, 3A प्लस B, इसको थोड़ा बड़ा सा मैं लिख देता हूँ, आप साथ साथ में नोट करते चलना, क्योंकि मैं हीलता डोलता रहता हूँ, है ना, तो यह 3A प्लस B माइनस का से बन, देखो, यह पूरी कहानी हो गई, इतना आप नोट कर लो, तब मैं आपको एक और हिस्सा बताता हूँ, इसका महत्त पूल, ठीक ना, हो गया ना, बहुत अच्छे, बेरी गूड, बस लगे रहो यारो, कुछ भी मुश्किल नहीं है, हाँ, इसके बाद क्या कहा है, अब सवाल पर चलेंगे, अभी तक तो हम नार्मल कंडिशन में थे, कह रहा था कि, which value of A and B will the following pair of linear equation have an infinite number of solution, मतलब A और B के किस मान के लिए, A और B के किस मान के लिए, इन दोनों समय करणों के अनंत हल होंगे, अनंत solution होंगे, तो अनंत solution तब होंगे, जब A1, A2, B1, B2, C1, C2 अपस में बराबर होंगे, है न, तब ही होंगे अनंत, तो इसको इंगलिस language में कैसे लिखेंगे, हिंदी में तो आप समझ गए हो, ठीका, इंगलिस में समझाना जरूरी है, क्योंकि इंगलिस में ही आप सभी को ज़्यादा अच्छे से समझ में आना चाहिए, फार, infinitely many solution, लिखे, फार, इंफार, infinitely many solution, देखो भाई, मुझे इंगलिस में कमाता है, लेकिन हम हिंदी में बहुत अच्छा बताते हैं आपको, अनंत solution के लिए, ठीक ना, हिंदी में चाहिए लिख लो, अनंत solution के लिए, A1 upon A2, B1 upon B2, C1 upon C2, इधर लिख लो, ब्रेकट में अपना समझने के लिए, होना चाहिए, ठीक ना, बस सिंपल सी बात है, यहां जब मान रखोगे तो सब आ जाएगा, दोड़ के अपने आप आ जाएगा, यह समझने के लिए बेकर्ट में लिखुआ है इतना होना चाहिए यह सब लिख लो उसके बाद हम यहाँ पर मान रख देंगे सब का जैसे उपर रखे हुए हैं बराबर कर देंगे आपस में बस A और B का माना जाएगा यही करना है नीचे हल होने के बाद उपर आना देखिए टाइम की बच्चत हो हमारा यही उद्दे से होता है इसलिए हम छोटी सी छोटी वीडियो में ज़्यादा जनकारी देने की कोसिस करते हैं तो यह मैंने डारेक्ट दिखा दिया यह बराबर होने चाहिए मैंने यहाँ बता दिया और यहाँ पर मैंने क्या क्या सभी के मान रख दिया अब यहाँ से हमें A और B के मान निकालने हैं तो आप एक बार इसको बराबर कर लोगे और एक बार इसको इसको बराबर कर लो चाहे इसको कर लो मतलब कोई भी दो मान लेकर के आपस में बराबर कर लो तो पहले हम A और C को बराबर कर लेते हैं यहां से हम मान निकाल लेंगे किसी न किसी का निकलेगा ठीक न? तो C क्या है ये? देखो माइनस जो था ना वो नीचे उपर दोनों में माइनस था फ्लस हो गया क्रास मल्टीपल करोगे तो यह हो जाएगा 2 इंटू 3A प्लस B और यह माइनस का दो ओके और इक्वल 2 इंटू sorry 2 इंटू नहीं यह इसका तिर्षा गुड़ा करोगे ना 7 इंटू होगा क्या होगा 7 तो यह हो जाएगा 7 इंटू A माइनस B बस हल कर लो इसको सलूशन कर लो यहाँ पर ऐसे A रो बना लो बराबर मतलगाना क्योंकि दो जगवा बराबर नहीं होता है यह तो गड़बड हो जाएगा अब देखो यहाँ से A और B कमान निकालना है किसी भी तरह से चाया जैसे भी करके कुछ भी करो इसका समीकरन बनेगा तो मल्टिपल तो करना पड़ेगा तो यह 6 हो जाएगा इसमें हो जाएगा तो यह 2 भी इसमें यह 2 में होगा तो 4 यह 7 A माइनस 7 B A के उपाय है जो भी जूड़े घटे जोड़ घटा लो तो 7 A इधर है इधर आएगा माइनस में हो जाएगा यानि माइनस में हो जाएगा तो यह A बड़ा है तो माइनस का A आजाएगा है न, माइनस के A आ जायेगा न, और क्या होगा, ये देखो B है, 2B है, प्लस में है, ये इधर आएगा तो ये भी प्लस में हो जायेगा, यानि कि प्लस का ये 7, 2, 9B हो जायेगा, ओके, और ये माइनस का 4 है, तो ये क्या होगा, माइनस का 4 ही रहेगा, और बराबर हो जायेग जीरो ये हो गया एक समीकरण लेकिन ये समीकरण अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि सुरू सुरू में माइनस लगा है है न तो साथियों माइनस का चिन हमारी हटाना प्रत्मिक्ता है तो माइनस का चिन हटाने के लिए क्या करेंगे दोनों तरफ हम क्या करेंगे इसमें माइ माइनस 9V और फ्लस का 4 इक्वल 0 यह समय करण 1 बनेगा बात समझ में आई इसको नोट कर लो समय करण 1 हो गया अब हम इसमें से कोई भी दो मान बराबर कर दे एक बार तो मैंने A और C लेके बराबर कर दिया देखो यह A1 A2 B1 B2 C1 C2 था तो हमने A1 A2 लिया और C1 C2 लिया अब हम B1 B2 और C1 C2 बराबर करके दूसरा समय करण बनाएंगे दोनों समय करण मिला करके मान निकाल लेंगे चलिए अब इन दोनों को देख लेते हैं एक बार हमने A1 B1 सुरी A1 A2 और C1 C2 को बराबर किया था अब A1 A2 और B1 B2 को बराबर करके यहां से दूसरा समय करण बना लेंगे ठीक ना तो दूसरा समय करण देखना यहां से कैसे बनता है ग्रास मल्टिपल करोगे तो 2A और इसमें करोगे तो यह 2B इक्वाल यह 3A माइनस का 3B हल कर लो एक समय करण बनेगा उधर से 3A इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा यानि कि घट जाएगा तो माइनस का A और देखो यह इधर आएगा तो पलस में होगा और पलस का 5 भी इक्वाल 0 हो जाएगा यह देखो एक वैसा नमबर सिकेंड बन गया दोनों कितने आसान बने हैं न देखो इसका A बराबर है और क्या है उसका भी A बराबर है दोनों समय करण का देखो एक पदा आलरेडी बराबर है है ना तो क्या करोगे अब आप इसमें अब इसमें आप एक काम कर सकते हो से पहले तो इसका ए आगे माइनस इसको हटा तो अच्छा नहीं लग रहा है किसी भी समीकरण में अगर ऐसी इस्थिति बनती है तो आप इसमें माइनस वन से गुड़ा कर दो जिससे पहले सुरु वाला प्लस हो जाए ठीक ना तो माइनस वन से गुड़ा करो गे तो यह प्ल घटा आने पर इंगलिस में लिख रहे हो तो ऐसे लिख लो subtracting one from frequent equation ठीक ना तो चलिए a-9b और प्लस 4 equal का है 0 इसको भी लिख लो a-5b इसमें c की जगा पर कुछ है नहीं बराबर 0 कोई दिक्कत नहीं है no problem घटा होगे चिन बदलेंगे यह कट जाएंगे यह भी बदल जाएगा यह प्लस माइनस घटेगा तो 4b आएगा और यह माइनस का 4 equal 0 आएगा तो साथियों ऐसे इस्तिती में आप क्या करोगे यहां से आप निकालोगे वी बराबर तो यह माइनस का 4 4 यानि की कुल मिला के 4 अपान 4 बराबर 1 हो जाएगा यानि का मतलब बी कमान एक आएगा कितना आएगा एक आएगा अब आप बेसिक में जानते हो इसलिए इसको हम बहुत जादा डिस्क्राइब नहीं कर रहें हाँ ठीक ना तो अब क्या करोगे बी कमान आ गया यानि की हमें ए और बी के ही मान निकालने थे अब क्या करेंगे हम अब बी कमान किसी भी एक समिकरण में रख दो एक कमान निकाल लो बस यही थी पूरी कहानी जो आप समच चुके हो है ना चलिए लिखिए बी कमान समी करण 2 में रखने पर कहीं भी रख दो B का मान समी करण 2 में रखने पर समी करण 2 हमारा फाइनल में यह बना था यही बना था न तो A-B का मान आया है 1 बराबर 0 A-5 बराबर 0 A equal 5 अब आप लिख सकते हो आथा A बराबर 5 और बी बराबर एक के लिए इन समीकरण के अनन्त हल होंगे ठीक ना लिख लेना ए बराबर पांच और बी बराबर एक के लिए इन समीकरण के अनन्त हल होंगे इंगलिस मिलिख लेना hence a equal 5 and b equal 1 are the values for which the given equation gives infinitely many solutions okay understand कि साथियों आपको एक बात बता दें आप सभी की बहुत सारी इंक्वारी जाते हैं जिसके लिए मैं यहां पर कुछ डेटियल दे रहा हूं अगर आपको पूरी complete class देखना है कक्षादस की पूरी महत पढ़ना है तो play store पर pvr study का बिल्कुल निसुलक apps है उसे अपने phone में install कर लें उसके बाद अपना mobile नंबर email ID और नाम और भर करके एक चारंग का पिन खुद से बनाना और login करना ठीक ना कोई अगर टेकनिकल इसू है कोई अगर आपको help चाहिए तो आप हमें WhatsApp पर message कर सकते हैं याद रहे WhatsApp पर कोई pvrstudy.com विजिट करें और वहां से भी बहुत सारे study material फ्री में देख सकते हैं मिलते हैं फिर अगली कलास में लेकिन एक बात याद रखना यह कलास हर दिन सुबह 8 बज़े से pvrstudy 3.0 चैनल पर होती है आप इसे बहुत दिन बाद इस चैनल पर देख रहे होंगे न pvrstudy 3.0 यूटूब पर सर्च करना यह pvrstudy का चैनल नंबर 3 है ठीक न तो चैनल नंबर 3 10 और 12 वालों के लिए बिसेश है इस फैसली देखना जरूर एक बार चलते हैं फिर जैहि इसना